हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। Maths की आज की क्लास में हम डी एल एड के 15 से लेकर 20 तक जितने भी पेपर हुए हैं सबके बहुविकल्पीय करेंगे, ठीक है, फिर अतिलघु कर लेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास में सारे बहुविकल्पीय लेकर आई हूँ मैं, जो आपके पाँच पाँच क्वेश्चन आ रहे हैं ना वही हैं सारे। एक घंटे का पेपर होना है Maths का, ये ध्यान रखना। ये बात याद रखिए कि जो भी 25 नंबर वाले आपके पेपर है वो सारे एक घंटे के ही होंगे, सभी में एक घंटे का टाइम मिलेगा। और जो आपके 50 नंबर वाले पेपर होते हैं उसमें 2 घंटे का टाइम मिलता है आपको, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और पासिंग मार्क्स भी ध्यान रखना, 25 वाले के हैं 12 नंबर और 50 वाले के 25 नंबर होते हैं पास में, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट है आपका 2020 का पेपर, थोड़ा ब्लर हो सकता है तो मैं बोलूँगी, आप उसको सुन के फिर कर लेना, ठीक। पहला है संख्या 7534 में 5 का स्थानीय मान निकालना है। यहाँ संख्या लिख देते हैं 7534, ठीक है। इसमें किसका स्थानीय मान निकाला है? 5 का। तो 5 का स्थानीय मान क्या निकलेगा? मैंने बताया था स्थानीय मान अगर ऑप्शन में आपको आ रहा है तो बहुत इजी है, जिसका स्थानीय मान पूछा है उस, उस अंक के नीचे वही अंक लिख लीजिए और उसके बाद दाहिनी तरफ जितने भी अंक बच रहे हैं आपके उन सब की जगह 0 लगा दीजिए। तो क्या हो जाएगा, इसका स्थानीय मान 500 हो जाएगा, ठीक है। 3 वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो बिंदुओं से होकर जाने वाले वृत्तों की संख्या कितनी होगी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप लिख लेना नोट करके, जैसे एक बिंदु ये बनाया और एक बिंदु ए, तो इन बिंदुओं से जा गुजरेंगे कितने वृत्त निकल सकते हैं, तो इन बिंदुओं से निकलने वाले वृत्त आपके अनंत हो सकते हैं, इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे वृत्त बना रही हूँ, ठीक। तो इन दो बिंदुओं से गुजरने वाले वृत्तों की संख्या असंख्य हो सकती है, यानी कि अनंत होगी, ठीक है। एक दो तीन इस तरीके से नहीं होगी। आपको कहीं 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 एक ऑप्शन किसी वीडियो में आपको एक ऑप्शन भी मिल सकता है देखने को, तो वो कंफ्यूज हो जाएंगे आप वहाँ पर। तो ध्यान रखना, दो बिंदुओं से जितने भी आपके वृत्त निकलेंगे, दो बिंदुओं से गुजरने वाले वृत्तों की संख्या अनंत होगी, ठीक है। दो बिंदुओं से गुजरने वाली रेखा एक ही होती है, ठीक है। दो बिंदुओं से केवल एक रेखा गुजरती है और वृत्त आपके अनंत मतलब असंख्य होंगे। और एक बिंदु से अगर रेखा की बात करें तो एक बिंदु से आपकी असंख्य रेखाएं खींची जा सकती हैं। तीन आपके पॉइंट है, इनको अच्छे से ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तीन सही एक बटे दो प्लस ब्रैकेट में माइनस सात सही चार बटे दो, यहाँ पे लिख देते हैं तीन सही एक बटे दो प्लस ब्रैकेट लगाया माइनस का सात सही चार बटे पाँच को सरल करना है, ठीक है। इसको सॉल्व करके करना है। तो इसको पहले तो जो संयुक्त भिन्न है इसको मिश्र भिन्न को आप सिंपल में बदल लो, तो दो दिया छः और एक सात बटे दो हो जाएगा, प्लस ब्रैकेट के अंदर जो माइनस है वो अगर जब मल्टीप्लाई होगा तो माइनस आ जाएगा। फिर इसको भी सॉल्व कर लीजिए, पाँच सत्ते पैंतीस और चार आपका थर्टी नाइन यानी कि उनतालीस बटे पाँच हो जाएगा। फिर वही आपको एलसीएम लेना पड़ेगा, तो एलसीएम कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा, सात दूनी चौदह हो जाएगा यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर पाँच का गुणा करना पड़ेगा तो सात पना पैंतीस हो जाएगा, और वहाँ पर दो का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो दो निम अठारह, कैरी वन हो जाएगी, दो तीन छः और एक सात, ठीक है, अठहत्तर ये और वो। अब यहाँ पर देखिए माइनस वाली बड़ी संख्या है और प्लस वाली छोटी है, मतलब नंबर्स में बता रहे, वैसे तो मान लगे। तो अब क्या करेंगे, अठहत्तर में से पैंतीस को माइनस कर दीजिए, कितना बचेगा, पॉइंट नहीं लगाया, पॉइंट नहीं समझना। अठहत्तर से पैंतीस को माइनस कर दीजिए तो कितना बचेगा, आठ में से पाँच गया तीन और सात में से तीन गया चार, यानी कि माइनस तैंतालीस बटे कितना दस, ठीक है, माइनस सैंतालीस बटे दस। अब अगर ऑप्शन आपका यही दिया है तो, तो ये हो जाएगा, और अगर इस टाइप से ऑप्शन अगर आपका लिख के दिया तो क्या करेंगे, दस का भाग देंगे, कितनी बार जाएगा तो आपका बचेगा माइनस का चार सही तीन बटे दस, माइनस का चार सही तीन बटे दस क्या हो जाएगा आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन में आपको ये मिल भी जाएगा, माइनस का चार सही तीन, ये देखिए ये दूसरा वाला ऑप्शन आपका करेक्ट है, ठीक है, माइनस लगा हुआ है यहाँ पर, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका प्रथम क्रमागत तीन अभाज्य संख्याएं का मासा, ठीक है, क्वेश्चन पूरा नहीं आ पाया इसमें, कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्रथम क्रमागत तीन अभाज्य संख्याओं का मासा पूछा गया है, तो प्रथम तीन अभाज्य संख्याएं आप निकाल लो। पहली अभाज्य संख्या दो से स्टार्ट होती है, मतलब सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो ही है, उसके बाद कौन सी मिलेगी, तीन मिलेगी, उसके बाद कौन सी मिलेगी, पाँच। हमें क्या निकालना है, मासा निकालना है। क्वेश्चन इसमें पूरा नहीं आ पाया, कोई टेंशन नहीं लो आप लोग, मैं बता दे रही हूँ। क्वेश्चन था कि प्रथम तीन क्रमागत अभाज्य संख्याओं का मासा, तो तीन क्रमागत अभाज्य संख्या हमने निकाल ली, अब इनका मासा क्या निकलेगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, जब भी अभाज्य संख्याओं के मासा की बात करें तो अभाज्य संख्याओं का मासा सदैव एक होता है, तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा चार वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्स का, यहाँ लिख देते हैं एक्स का एक्स प्रतिशत बराबर है चौंसठ, एक्स का एक्स प्रतिशत कितना है, चौंसठ है, ठीक है। तो एक्स का मान निकालना है, ठीक। तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, एक्स मल्टीप्लाई एक्स प्रतिशत का साइन हटाया, नीचे क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा, और यहाँ पर क्या चौंसठ का चौंसठ ही, एक्स और एक्स का मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर इधर चौंसठ हो जाएगा, ठीक है। सौ को अगर हम इधर भेज दें पक्षांतर करके तो गुणा सौ हो जाएगा, ठीक है। अब कुछ नहीं, स्क्वायर को अगर हम पक्षांतर करेंगे इधर तो किसमें चला जाएगा, वर्ग मूल में चला जाएगा, ठीक है। तो अंडर रूट चौंसठ गुणा सौ, ठीक है। अब देखिए चौंसठ किसका वर्ग होता है, आठ का, आठ अठू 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 चौंसठ होते हैं ना, तो आठ का हो जाएगा। और सौ किसका होता है, दस का होता है, तो यहाँ से आपका कितना मान निकल आएगा एक्स का, अस्सी निकल आएगा, ठीक है। आठ का अगर दस में गुणा करेंगे तो कितना निकल आएगा, अस्सी। तो आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, पहला वाला, यानी कि ए ऑप्शन ही सही हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा ये पेपर पूरा मिल नहीं पाया था मुझे, तो कट हो गया है थोड़ा, तो मैंने आपको क्वेश्चन बोल के बता दिया, ठीक है।
नेक्स्ट पेपर है आपका उन्नीस का, तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। निम्नलिखित में नौ का अपवर्त्य है। अपवर्त्य तो मैंने यम करके बताया था ना, यम यानी कि मल्टीपल, ठीक है, अपवर्त्य यानी कि मल्टीपल की बात कर रहा है ये। तो मल्टीपल में क्या करना होता है, टेबल पढ़नी होती है। अब देख लीजिए, पहला तो है नहीं, दूसरे में हाँ नौ दूनी अठारह, नौ दिया सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, तो आपका बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, बाकी के सारे रॉन्ग है, ठीक है। तो पहले का आंसर क्या हो जाएगा, बी, ठीक है। यम ट्रिक याद रखिए, या से अपवर्त्य हो जाएगा और एम जो माँ था आपका वहाँ से मल्टीपल और अपवर्तक, और वहाँ पे आपका क्या था फैक्टर, तो कफ ट्रिक बना दी थी, ठीक है। तीस और चालीस के बीच में अभाज्य संख्याएं हैं, तो देखिए अब ये ऑप्शन से कर सकते हैं हम। तो पहला ऑप्शन है इकतीस और तैंतीस, अब इसमें इकतीस तो नहीं किसी से विभाजित होगी, लेकिन तैंतीस आपकी तीन से कट जाएगी, यानी कि ये ऑप्शन तो है नहीं। फिर है तैंतीस और सैंतीस, जब तैंतीस यहाँ पे कट रही तो ये भी ऑप्शन भी आपका रॉन्ग हो जाएगा। फिर है आपका इकतीस और सैंतीस, ठीक है। फिर है आपका अगला ऑप्शन इकतीस और उनतालीस, तो उनतालीस फिर तीन से कट जाएगी। तीन के लिए नियम क्या होता है, अंकों का योग जो है तीन से विभाजित होना चाहिए, तो नौ तीन कितने बारह हो जाएंगे, बारह कटती है तीन से, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा, तो आपका कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन सी वाला, ठीक है। नेक्स्ट है तीन संख्याएं एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में है, उनका मासा बारह हो तो संख्याएं क्या होंगी। ऐसे प्रश्नों में क्या करते, जब अनुपात दिया गया हो और मासा भी दिया हो तो सीधे सीधे संख्याएं क्या निकलेंगी, आप मासा का मल्टीप्लाई कर देंगे किसमें, इन इस अनुपात में। तो पहली संख्या निकल आएगी बारह एकम बारह, ठीक है, यहाँ पर लिख देती हूँ मैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। पहली संख्या जो आपकी निकल आएगी वो निकल आएगी बारह, दूसरी संख्या बारह दूनी चौबीस निकल आएगी, और जो तीसरी संख्या है वो बारह तीन छत्तीस निकल आएगी, यानी कि जो आपका ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो ये वाला होगा, बारह चौबीस छत्तीस वाला कहीं है, तो वो आपका बी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कक्षा में तीस बच्चों में से अस्सी प्रतिशत उत्तीर्ण हुए हैं, ठीक है, तो कक्षा में कितने बच्चे उत्तीर्ण हैं। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, कक्षा में कितने प्रतिशत उत्तीर्ण हुए हैं, अस्सी प्रतिशत। ये अस्सी प्रतिशत कितने के हैं, तीस के हैं ना, तो हमें तीस का अस्सी प्रतिशत निकाल लेना और हमें किसकी संख्या पता चल जाएगी, बच्चों की संख्या, ठीक है। तो अब प्रतिशत का साइन हटाएंगे तो नीचे में क्या लगाना पड़ेगा, सौ का भाग देना पड़ेगा, सौ कर दिया, ठीक है, जीरो से जीरो गया, जीरो से ये जीरो, तो आठ तीन चौबीस, यानी कितने बच्चे आपके उत्तीर्ण हुए हैं, तो वो आपका आंसर हो जाएगा चौबीस बच्चे उत्तीर्ण हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह प्रतिशत को भिन्न रूप में लिखिए। तो अठारह प्रतिशत को भिन्न रूप में करने के लिए क्या करना होगा, प्रतिशत का साइन हटाएंगे, किसका भाग देंगे, सौ का भाग देंगे, ठीक है। अब ये क्या किसी से डिवाइड हो रही है, तो देखिए दो से तो ये कट रही है सीधे सीधे, दो निम अठारह और नीचे आ जाएगा पचास, तो कितनी आपकी भिन्न बनी यहाँ से, नौ बटे पचास, यानी कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, डी वाला, ठीक है। 2019 वाला पेपर था ये।
नेक्स्ट पेपर है आपका 2018 का पेपर है, तो चलिए इसको देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है 80 और 90 के बीच अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जो सिर्फ, जिनके लिए क्या होता है, केवल दो फैक्टर होने चाहिए, केवल दो, यानी कि केवल ए या तो एक से विभाजित हो, केवल दो का मतलब ये है कि एक तो नंबर होना चाहिए एक से डिवाइड होना और एक वो स्वयं से विभाजित हो, इनके अलावा उनका कोई दूसरा फैक्टर ना हो, वो होती हैं अभाज्य संख्याएं। ठीक है, तो अब इसके लिए क्या करना होगा, आप भाज्य फाइंड कर लीजिए। इनमें से अगर कोई ऑप्शन ऐसा है जिसमें भाज्य संख्या मिल रही है, यानी कि वो ऑप्शन हमारा रॉन्ग हो जाएगा। तो फर्स्ट में क्या है, एटी वन, एटी वन सीधे सीधे किससे डिवाइड होती है, नाइन से जाती है ना, तो आपका ए ऑप्शन भी गया और आपका सी ऑप्शन भी गया, क्योंकि सी में भी एटी वन है। नेक्स्ट है एटी थ्री और एटी सेवन, फिर है आपका एटी थ्री और एटी नाइन। तो देखिए आठ तीन कितने हो जाएंगे, ग्यारह, तो ये तो तीन से कटनी नहीं है। ठीक है, फिर आपका एटी सेवन है, अगर आठ सात को ऐड करें, आठ सात पंद्रह हो रहे हैं ना, तो ये किससे डिवाइड हो रही है, एटी सेवन तीन से पंद्रह हो रहा है ना, तो ये तीन से विभाजित होगी। तीन से विभाजित का नियम क्या था, अंकों का योग तीन से विभाजित होना चाहिए। तो आठ और सात को जब हम जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ सात पंद्रह, यानी कि अंकों का योग तीन से पूरा पूरा विभाजित हो रहा है, तीन पंचे पंद्रह, इसलिए ये सब सतासी संख्या ये किससे विभाजित हो जाएगी, तीन से विभाजित हो जाएगी। ठीक है, तो आपका कौन सा ऑप्शन, बी वाला ऑप्शन भी चला जाएगा। ठीक, फिर आपका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी वाला। ठीक है, यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन का आपका आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, डी। नब्बे अंश के कोण को क्या कहते हैं, तो नब्बे अंश का कोण क्या होता है, समकोण होता है। ठीक है, नब्बे से छोटे और जीरो से बड़े वाले होते हैं न्यून कोण। ठीक है, और नब्बे से बड़े और एक सौ अस्सी से अंश से छोटे वाले क्या होते हैं, अधिक कोण, और एक सौ अस्सी अंश वाला क्या होता है, सरल कोण। ठीक है, वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड क्या कहलाता है, वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं को, यानी कि एक वृत्त ये रहा, इसकी कोई भी दो बिंदु परिधि पर होंगे, उनको मिलाने वाला रेखाखंड क्या कहलाएगा, तो वो जीवा कहलाता है। ठीक है, जीवा आपका बी वाला सही हो जाएगा। ठीक है, निम्नांकित में से पाँच से विभाज्य संख्या है, तो पाँच से विभाज्य का नियम क्या था कि इकाई का अंक या तो ज़ीरो होना चाहिए या फिर पाँच होना चाहिए। तो देखिए पहला ऑप्शन इसमें भी नहीं है, न इस सी वाले में भी ना ज़ीरो है ना पाँच है, और जो आपका डी है ना इसमें है ज़ीरो पाँच, तो कौन सा डी वाला हो जाएगा सही। ठीक है, सैंतीस पिचहत्तर, इसमें देखो इकाई का अंक पाँच है ना, तो ये पूरी संख्या आपकी पाँच से डिवाइड हो जाएगी। ठीक है, विभाज्यता के नियम अगर आपने नहीं देखे तो आप उनको एक बार अच्छे से देख लीजिए, रिवाइज कर लीजिए। क्वेश्चन आपके वहाँ से पूछे जाते हैं विभाज्यता से, दो से तीन क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे आराम से। ठीक है, और ऑप्शन में तो खासकर मिलेंगे। ठीक है, क्योंकि पूरी संख्या में हम कहाँ चारों संख्याओं में भाग देते कहाँ बैठेंगे, इसलिए क्या है फटाफट से जो नियम है उसको लगाया और फाइंड कर लिया कि कौन सा विभाज्य हो रही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह प्रतिशत को भिन्न रूप में लिखना है। तो पंद्रह प्रतिशत को अगर भिन्न रूप में लिखना है तो इसके लिए क्या करना है, सेम वही पंद्रह लिखा, प्रतिशत का साइन हटाएंगे तो कितना करना पड़ेगा हमें, सौ का भाग देना पड़ेगा, ठीक है। अब ये किससे कटेगी, पाँच से कट सकती है, तो पाँच से काट दो, पाँच दिया पंद्रह और नीचे हो जाएगा बीस। क्या भिन्न बन गई, तीन बटे बीस। कहीं ऑप्शन में दिया है तीन बटे बीस, हाँ पहला ऑप्शन ही आपका सही हो जाएगा, ठीक है। सारे बहुविकल्पीय लिए हैं मैंने आज, ठीक है। नेक्स्ट सत्रह का पेपर है आपका, तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है इसका, तिरासी पैंसठ में तीन का स्थानीय मान निकालना है, तो तिरासी पैंसठ को लिख लीजिए अच्छे से, ठीक है। किसका निकालना है, तीन का, तीन के नीचे तीन रखा फिर जीरो जीरो, ठीक है। तो क्या निकला है स्थानीय मान, तीन सौ, यानी कि बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। कौन सा जोड़ा एक दूसरे का व्युत्क्रम है, कौन सा जोड़ा एक दूसरे का व्युत्क्रम है, तो इसमें व्युत्क्रम में क्या होता है कि बस आपका जैसे मान लो दो बटे तीन संख्या दे दी मैंने, तो अगर व्युत्क्रम की बात करें तो बस इस संख्या को पलट के लिख दें, यानी कि जो इसका अंश होगा वो हर बन जाएगा और जो हर होगा वो अंश बन जाएगा, यानी कि तीन बटे दो क्या हो जाएगा, दो बटे तीन का व्युत्क्रम हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसी ऑप्शन देखिए आप, कोई ऑप्शन आपको ऐसा मिल रहा है, देखिए पहला ऑप्शन क्या है, एक बटे तीन, अगर इसको पलटते तो क्या बनती, तीन बटे एक, यानी कि ये वाला भी गलत है। फिर क्या है सी ऑप्शन पाँच बटे छः, और फिर क्या है छः बटे पाँच, तो ये तो पलट के लिखी, यानी कि यही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बाकी बी और डी भी देख लो, बी में क्या है एक बटे पाँच, अगर इसको पलट के लिखते तो क्या बनती, पाँच बटे एक बनती। फिर क्या है चार बटे आठ, तो इसको पलट के लिखते तो क्या बनती, आठ बटे चार, तब ये व्युत्क्रम होता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दो दशमलव चार और जीरो दशमलव पाँच का मान क्या है, तो यानी कि दो दशमलव चार ये लिखिए और जीरो दशमलव पाँच, ठीक है, इनका मान निकालना है। चौबीस पंजे कितने होते हैं, एक सौ बीस होते हैं, ठीक है। अब दशमलव कैसे लगाएंगे, एक अंक बाद दशमलव यहाँ पे है, ठीक है, और एक अंक बाद यहाँ पे, तो यानी कि जो एक सौ बीस है आंसर है, इसमें क्या करेंगे, इधर से हम कितने अंक बाद, दो अंक बाद, ठीक है, तो एक ये हटाया, एक ये और एक यहाँ बीच पे, तो वन पॉइंट टू ज़ीरो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पा, पाँच एक्स प्लस सात एक्स माइनस तीन को सरल करना है, इसका मान ज्ञात करना है, तो क्या करेंगे, ब्रैकेट खोल दीजिए, फाइव एक्स ब्रैकेट खोला तो प्लस का सेवन एक्स और माइनस का थ्री हो जाएगा, ठीक है, बराबर ये सजातीय वाले जुड़ जाएंगे, मतलब जिनकी जाति समान है, इस तरीके से ध्यान रखना। एक्स एक्स वाले जुड़ेंगे तो एक्स एक्स वाले क्या हैं, पाँच और सात हैं, तो पाँच सात पाँच बारह एक्स हो जाएगा, ठीक है, और जो माइनस का तीन है वो ऐसा का ऐसे ही रहेगा, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। आप कहेंगे बहुत छोटा है, अति लघु में भी ऐसा प्रश्न आ सकता है कि बस एक ही लाइन में सॉल्व हो रहा है, तो भैया जैसा क्वेश्चन में वैसा ही करना है। अगर एक लाइन में सॉल्व हो रहा है तो हमें सीधे सीधे एक लाइन में करना है, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है कि इतना छोटा क्वेश्चन क्यों दे दिया, दे दिया उन्होंने तो दे ही दिया, हमें जैसा पूछा है आंसर हमें सिर्फ उतना करना है, और टाइम भी हमें मैनेज करना है, एक घंटे में है, लघु उत्तरीय में बहुत टाइम लग जाता है करने में, ठीक है। तो आप ऐसा करेंगे, बस मतलब दस मिनट आप कर लो, पाँच से दस मिनट की बहुविकल्पीय सॉल्व कर लिए, बाकी का बीस मिनट हमने दे दिया अपना, पंद्रह से बीस मिनट अति लघु को, बाकी का जो पूरा आधा घंटा बचेगा वो हमें किसको देना है, सारे लघु उत्तरीय प्रश्नों को, ठीक है। इस तरीके से टाइम आपको मैनेज करना होगा वहाँ पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में बृहत कोण है। तो बृहत कोण आपका कौन सा होता था? देखिए शुरू से स्टार्ट करते हैं, एक ज़ीरो तो वो आपका क्या हो जाएगा? ज़ीरो वाला एंगल, शून्य कोण, ज़ीरो से बड़ा लेकिन किससे? नब्बे से छोटा, ठीक है। इनके बीच वाला कौन सा एंगल होगा? न्यून कोण होगा। जो नब्बे वाला होगा वो क्या होगा? समकोण होगा। फिर आ जाइए 180 पे, तो 180 और 90 के बीच वाला क्या होगा? अधिक कोण होगा, ठीक है। और 180 वाला क्या हो जाएगा? सरल कोण हो जाएगा, ठीक है, या इसको सरल रेखा बनती है, ठीक है। फिर आपका 360 मिलता है, तो 360 और 180 के बीच वाला क्या होता है? बृहत कोण होता है। अब इन ऑप्शन में आपको ऐसा कोई मिल रहा है कि जो 180 से बड़ा हो और 360 से छोटा हो, तो वो आपका ऑप्शन सी है, यानी कि 305। तो 305 आपका क्या होगा? बृहत कोण होगा, ठीक है। अगर 135 की बात करें हम, 135 की बात की जाए तो 135 क्या हो जाएगा? 135 हो जाएगा अधिक कोण। 88 की बात करें तो 88 होगा न्यून कोण, और 180 की बात करें तो ये हो जाएगा सरल कोण या ऋजु कोण, ठीक है। नेक्स्ट पेपर है आपका 16 वाला, ठीक है, 2016 में पेपर हुआ था वो वाला पेपर है। तो चलिए इसको देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका तीन बटे दो का गुणात्मक प्रतिलोम पूछा गया है। क्या पूछा है? गुणात्मक प्रतिलोम। तो इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है, जो अंश है गुणात्मक में ध्यान रखिएगा कि जो अंश होता है उसको बना देते हैं हर, और जो हर होता है उसको बना देते हैं हम अंश, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना। तो देखिए यहाँ पर अंश क्या है? तीन है, तो अंश बन जाएगा हर, और हर क्या है? दो, तो हर बन जाएगा अंश, यानी कि तीन बटे दो को हम क्या कर सकते हैं, चेंज करके दो बटे तीन बन जाएगा। दो बटे तीन ही क्या है इसका गुणात्मक प्रतिलोम, तो सी हो जाएगा ठीक। अगर मैं इसका योगात्मक प्रतिलोम यहाँ पर आपसे पूछूं तो क्या होगा? योगात्मक में चिन्ह बदला जाता है, यानी कि प्लस की संख्या है तो माइनस की हो जाएगी, माइनस की संख्या है तो प्लस की हो जाएगी। अगर इसके योगात्मक प्रतिलोम की बात करें, साइड में यहाँ पे लिख रही हूँ योगात्मक, अगर योगात्मक प्रतिलोम की बात करें तो वो क्या बनेगा, इसका माइनस का तीन बटे दो, ठीक है, ये इसका योगात्मक प्रतिलोम बनेगा, इस चीज़ को ध्यान रखना। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है चार का तीन कितने प्रतिशत है। तो इसको ऐसे करेंगे, हमने मान लिया चार का एक्स प्रतिशत कितना है, तीन बन रहा है, ठीक है, तो चार गुणा एक्स बटे प्रतिशत का साइन हटाएंगे क्या आएगा, सौ आ जाएगा, बराबर तीन, ठीक है। तो यहाँ पर पच्चीस हो जाएगा नीचे, ठीक है, पच्चीस बार कटता है, पच्चीस चौके सौ, ठीक है, पच्चीस को उधर पक्षांतर करेंगे तो तीन मल्टीप्लाई करके क्या बन जाएगा, पिछहत्तर, तो कितना हो जाएगा पिछहत्तर, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था मॉडल पेपर में, ठीक है, और लेकिन मॉडल पेपर में लैंग्वेज चेंज थी, वहाँ पर चार का तीन प्रतिशत पूछा था, तो बच्चे कंफ्यूज हो गए थे, आंसर कुछ को रट गया था कि पचहत्तर परसेंट आंसर है, तो वहाँ पे सब पूछ रहे थे कि क्या कैसे करना है, तो उस चीज़ को ध्यान रखना, लैंग्वेज को पकड़ना है आपको, ठीक है। कभी कभी डिजिट सेम कर देता है, भाषा चेंज कर देगा, गणित में क्या है, भाषा चेंज कर दी तो सवाल ही बदल जाएगा वो, ठीक है। नेक्स्ट क्या है कि ए माइनस बी ए माइनस ब्रैकेट में है आपका बी माइनस टू ए, तो इसको सॉल्व करने पे क्या होगा, ब्रैकेट हटा लो, तो ब्रैकेट हटाएंगे तो अंदर जो प्लस का बी था वो किसका हो जाएगा, माइनस का, और जो माइनस का टू ए था वो किसका हो जाएगा, प्लस का टू ए हो जाएगा। तो ए ए वाले आपस में ऐड हो जाएंगे, यानी कि टू ए और ए कितने हो जाएगा, थ्री ए, और माइनस का बी ऐसा बना रहेगा, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थ्री ए माइनस बी, तो आपका पहला वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसका सेवेंटी फाइव परसेंट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं का मासा पैंतीस है, लासा पाँच सौ पच्चीस है, उनमें से एक संख्या एक सौ पचहत्तर है, तो दूसरी संख्या क्या होगी। मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर लासा गुणा मासा, और उन गुणनफल में आपको एक संख्या दी गई है, यानी कि पहली संख्या हमने मान ली एक सौ पचहत्तर और दूसरी हमें नहीं पता है, तो हम क्या कर देंगे उसकी जगह एक्स बराबर मासा गुणा लासा। मासा कितना है थर्टी फाइव और लासा कितना है पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ पच्चीस कर दिया यहाँ पर। अब इसको सॉल्व कर लीजिए आसानी से, यानी कि x बराबर पैंतीस गुणा पाँच सौ पच्चीस बटे एक सौ पचहत्तर, ठीक है। अब इसको या तो पाँच पाँच से काट दीजिए, पाँच सत्ते पैंतीस, यहाँ पर जाएगा पाँच तिया पंद्रह, दो बचेंगे और फिर कितना हो जाएगा आपका पाँच सत्ते पैंतीस, सॉरी हाँ यहाँ पर पाँच तिया पंद्रह, दो बचेगा तो पचम पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। थर्टी फाइव निकला है, थर्ट फिर से काट दीजिए, सात पन्ना पैंतीस, पाँच बार गया, और अब इस पाँच से इसको काटेंगे, पाँच एकम पाँच, फिर ज़ीरो टाइम जाएगा, फिर पचम पच्चीस, यानी कि एक सौ पाँच निकल के आया। आप मेरा मत देखिए, आप इसको अपने हिसाब से सॉल्व करिए, ठीक है। काटने का तरीका अलग अलग होता है, कोई मान लो सेवन से दे रहा है, कोई फाइव से दे रहा है, या कोई थर्टी फाइव का सीधे सीधे दे दे डिवाइड, ठीक है। तो वो आप अपने हिसाब से करिए, ठीक है, जैसे भी आपको सही लगे। तो इसका जो आंसर निकल के आएगा वो आएगा वन ज़ीरो फाइव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाँच का स्थानीय मान सबसे अधिक है। तो मैंने इसके लिए बताया था कि पॉइंट में जो सबसे कम अंक बाद दिया गया होगा वही आपका सबसे अधिक पाँच का स्थानीय मान शो करेगा। जैसे फर्स्ट में क्या है, पॉइंट के एक अंक, मतलब पॉइंट आपका दो अंक बाद लगा है ना, सॉरी इस तरीके से देखिए, जो फाइव है तो पॉइंट से कितना दूर है, बीच में एक अंक आ रहा है उसमें, इसमें देखेंगे तो इसमें क्या है, बीच में दो अंक आ रहे हैं तब आ रहा है फाइव, और इसमें क्या है, सीधे पॉइंट फाइव है। इसको इस तरीके से देखिए, अगर इसमें हम पाँच निकालें तो कहाँ पे आ रहा है, इसका स्थानीय मान निकालें तो कितना निकलेगा, पॉइंट ज़ीरो फाइव, ठीक है। इसमें स्थानीय मान सी वाले में क्या निकलेगा, पॉइंट का फाइव, ठीक है। स्थानीय मान पे मैं सर्कल कर दे रही हूँ, ठीक। अब इसमें स्थानीय मान कितना निकलेगा, पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फाइव, और इसमें स्थानीय मान कितना निकलेगा, पॉइंट ज़ीरो फाइव, ठीक है। तो जिसमें जितने अंक बाद दशमलव हो कम होगा वही क्या हो जाएगा, स्थानीय मान सबसे अधिक हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें देखिए एक अंक बाद ही है, इसमें दो अंक, इसमें तीन अंक और इसमें क्या है, इसमें दो अंक है, ठीक है। तो आपके सबसे अंक वाला कम अंक वाला कौन सा है, ये वाला है, सी वाला, ठीक है। तो आपका जो सबसे अधिक मान होगा वो सी वाले का ही होगा, ठीक है। कम अंक बाद दशमलव चाहिए तो क्या हो जाएगा, सबसे अधिक स्थानीय मान, और सबसे अधिक अंक वाला दशमलव ले लिया तो क्या हो जाएगा, सबसे कम स्थानीय मान, ठीक है। नेक्स्ट पेपर आपका 2015 वाला है ये, ठीक है, 2015 वाला है। सेम वही क्वेश्चन है, किस संख्या में छः का स्थानीय मान सबसे अधिक है, ठीक है। तो छः का स्थानीय मान सबसे अधिक किसमें होगा, सबसे पहले स्थानीय मान निकालो। इसमें कितना निकल के आएगा, पॉइंट ज़ीरो सिक्स, ठीक है। इसमें कितना निकल के आएगा, पॉइंट सिक्स, और इस वाले में कितना निकल के आएगा, फिर पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सिक्स, और इसमें कितना आएगा, पॉइंट ज़ीरो सिक्स। तो सबसे कम अंक बाद दशमलव किसमें है, सी वाले में, यानी थ्री वाले में। तो जो स्थानीय मान निकलेगा वो कौन सा निकलेगा, सबसे अधिक, वो सी वाले का निकलेगा, ठीक है। कम अंक बाद दशमलव सबसे अधिक स्थानीय मान उसी का। नेक्स्ट है तीन बटे पाँच प्लस माइनस का दो बटे दो, दो बटे पाँच का मान क्या होगा। तो इसको सॉल्व कर लीजिए। तीन बटे पाँच ब्रैकेट हटाएंगे तो जो माइनस का है और बाहर प्लस है तो माइनस प्लस का मल्टीप्लाई होके माइनस आ जाएगा, ठीक, और दो बटे पाँच हो जाएगा, ठीक है। एलसीएम फाइव ही आएगा और थ्री माइनस टू हो जाएगा, क्योंकि एलसीएम वही है सेम। तीन में से दो जाएगा, कितना बचेगा, एक बटे पाँच, तो एक बटे पाँच आपका पहला वाला सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं का मासा पैंतालीस है, लासा पाँच सौ है, उनमें से एक संख्या एक सौ पच्चीस है तो दूसरी क्या होगी, ठीक है। सेम वही क्वेश्चन है, हमने पहली संख्या एक सौ पच्चीस मान ली, दूसरी हमने एक्स मान ली, ठीक है। अब ला मासा कितना दिया है पैंतालीस और लासा कितना दिया है पाँच सौ, ठीक है। सॉल्व कर लो, एक्स बराबर पैंतालीस गुणा पाँच सौ बटे एक सौ पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। पाँच से काट दीजिए, पाँच दूनी दस जाएगा और इधर पचम पच्चीस, ठीक है। और ये कितनी बार जाएगा, सौ बार, पाँच एकम पाँच, सौ बार कट जाएगा। ये सीधे सीधे आपका देखिए चार बार जा रहा है ना, पच्चीस चौके सौ, यहाँ पे बचा चार। अब पैंतालीस और चार का मल्टीप्लाई कर दो, पैंतालीस गुणा चार तो चार पंजे बीस हो जाएगा, कैरी दो हो जाएगा, चार चक्कू सोलह और सत्रह अठारह, यानी कि एक सौ अस्सी आंसर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, चार वाला ऑप्शन, ठीक है, चार वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी कि एक सौ अस्सी, ठीक है। बीस अस्सी का प्रतिशत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौबीस अस्सी का प्रतिशत होगा, तो मान लीजिए चौबीस क्या है, अस्सी का एक्स प्रतिशत माना, कितने प्रतिशत माना, एक्स प्रतिशत, प्रतिशत का साइन हटा के सीधे सीधे हमने सौ कर दिया, ठीक है। अब इसको काट दीजिए, ठीक, यहाँ पर कितना जाएगा, चार और यहाँ पर हो जाएगा पाँच, ठीक है। दो से काट दिया, दो दो से काट दिया, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ये फाइव बना हुआ है, ठीक है। अब चौबीस गुणा, ये पाँच बटे में है तो इधर गुणा में चला जाएगा, ये चार यहाँ पर गुणा में था तो ये बटे में कर दिया और फिर हो जाएगा एक्स। तो चार से चौबीस जाएगा छः बार और पाँच छिक्का तीस, यानी कितने प्रतिशत निकल आएगा आंसर? तीस प्रतिशत, यानी कि दो वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा और इसका था फोर वाला, ठीक है। नेक्स्ट है eight A minus three B plus three A plus three B का मान क्या होगा? तो इसमें देखिए प्लस लगा हुआ है बीच में तो फिर चिन्ह तो बदलने नहीं है, चिन्ह वही के वही रही है। अगर ब्रैकेट के बाहर माइनस का चिन्ह होता है यहाँ पर तो चिन्ह बदल जाते, जो चीज़ अंदर प्लस की होती वो माइनस की हो जाती, जो अंदर माइनस की होती वो प्लस की हो जाती, ठीक है। तो चलिए अब इसको सॉल्व कीजिए, ए ए वाले आपस में जुड़ जाएंगे और बी बी वाले अपने आपस में, ठीक है। तो एट ए और थ्री ए ऐड होके कितना हो जाएगा, एट और थ्री इलेवन ए हो जाएगा, ठीक है। और आपका जो थ्री बी माइनस का है इधर और थ्री बी प्लस का है तो वो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, इलेवन ए, यानी कि थ्री वाला आंसर ठीक हो जाएगा, ठीक है। आज की क्लास में बस इतना ही। आपको क्लास कैसी लगी वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और प्लीज़ अगर क्लास अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को शेयर करें, ठीक है। Maths का रिवीजन ही समझिए आपका, फटाफट से जितना भी आप पढ़ चुके हैं ना अभी तक मैथ में, ये प्रीवियस ईयर एक साथ करने से आपका रिवीजन हो जाएगा सारा, ठीक है। आपके सारे क्वेश्चन एक साथ मिल रहे हैं, अपना आराम से करते हुए चलिए, फास्ट रिवीजन हो जाएगा आपका, ठीक है। और thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.